नमस्कार, VKBNews के इस खास पेशकश में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें। अभिनेत्री कंगना रनौत फिर से मुश्किलों में है। मानहानि के एक मामले में उन्हें अदालत में पेश होने को कहा गया है। तो maharashtra सरकार में मंत्री और एनसीपी नेता नवाब मलिक से मुंबई स्थित प्रवर्तन निदेशालय के दफ्तर में पूछताछ जारी है। वहीं राज्य सरकारी कर्मियों की आज से शुरू होने वाली हड़ताल पर राज्य सरकार ने सख्त रवैया अपनाया है। सरकार ने हड़ताल में शामिल होने वाले सरकारी और अर्ध सरकारी कर्मचारियों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई करने की चेतावनी दी है। इसी बीच अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की पूर्व मैनेजर दिशा सलियान की बलात्कार करके हत्या किए जाने के दावे पर दिशा सलियान के माता-पिता ने चुप्पी तोड़ी है। दिशा की मां वासंती सलियान ने कहा कि मेरी अपील है कि हमें तकलीफ न दी जाए। उधर नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के पूर्व क्षेत्रीय निदेशक समीर वानखेड़े को अंतरिम राहत देते हुए पुलिस को उन्हें 28 फरवरी तक गिरफ्तार न करने को कहा गया है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
बॉलीवुड अभिनेत्री कंगना रनौत फिर मुश्किलों में आ गई है। उन्हें 19 अप्रैल को भटिंडा कोर्ट में पेश होने को कहा गया है। कंगना ने एक बुजुर्ग महिला को सौ सौ रुपए लेकर धरने में शामिल होने वाली औरत कहा था, जिसके खिलाफ महिला ने कोर्ट में केस दायर कर दिया था। भटिंडा के गांव बहादुरगढ़ जड़ियां की रहने वाली सतासी वर्षीय महिला किसान महिंदर कौर को लेकर कंगना ने ट्वीट किया था, जिसके बाद महिंदर कौर ने भटिंडा कोर्ट में मानहानि का केस कर दिया था। बुजुर्ग किसान महिला महिंदर कौर के वकील रघबीर सिंह बहनीवाल ने बताया कि इस मामले में 4 जनवरी 2021 को कोर्ट में केस दायर किया था, जिसकी करीब 13 महीने सुनवाई चली। अब कोर्ट ने कंगना को समन जारी कर दिया है। उन्हें कोर्ट में पेश होने को कहा गया है। कंगना रनौत ने किसान आंदोलन में शामिल बुजुर्ग महिला किसान मोहिंदर कौर को बिल्किस बानो समझ लिया था, जो शाहीन बाग में एंटी सीएए प्रोटेस्ट का चेहरा रही। महिंदर कौर ने कहा कि कंगना ने उनकी तुलना किसी दूसरी महिला से की। कंगना के ट्वीट से उन्हें मानसिक परेशानी हुई। परिवार के सदस्यों, रिश्तेदारों, पड़ोसियों, ग्रामीणों और आम लोगों के बीच उनकी छवि को ठेस पहुंची है। इससे पहले कंगना को किसानों ने किरतपुर साहिब में भी घेर लिया था। तब किसानों ने कंगना से माफी मांगने की बात कही थी, लेकिन कंगना ने इस बात से इनकार कर दिया था। कंगना उस वक्त हिमाचल से पंजाब के रास्ते चंडीगढ़ आ रही थी। maharashtra सरकार में मंत्री और एनसीपी नेता नवाब मलिक से मुंबई स्थित प्रवर्तन निदेशालय के दफ्तर में पूछताछ जारी है। ईडी अधिकारी आज सुबह नवाब मलिक के आवास पहुंचे थे और आवास पर पूछताछ के बाद ईडी की टीम उन्हें अपने दफ्तर ले गई और पूछताछ की जा रही है। ईडी ने नवाब मलिक को अंडरवर्ल्ड से कथित संबंधों को लेकर तलब किया था। वहीं एनसीपी और शिवसेना ने ईडी की कार्रवाई को लेकर केंद्र सरकार पर हमला बोला है। एनसीपी नेता सुप्रिया सुले ने कहा कि आज सुबह नवाब मलिक के यहाँ ईडी के लोग आए थे। बहुत दिनों से भाजपा के कार्यकर्ता प्रवक्ता ट्वीट कर रहे थे कि नवाब मलिक और महाविकास आघाड़ी के खिलाफ ईडी का नोटिस आएगा। आज वही हो गया है।
महाविकास आघाड़ी के खिलाफ जो षड्यंत्र भाजपा कर रही थी, उसे आज पूरा maharashtra देख रहा है। कोई नोटिस नहीं आया, लेकिन फिर भी maharashtra के एक मंत्री को सीधा ईडी अपने दफ्तर ले गई है। इन्होंने कौन सी नई राजनीति शुरू की है, ऐसा मैंने पहली बार होते देखा है। शिवसेना नेता संजय राउत ने कहा कि नवाब मलिक वरिष्ठ नेता और maharashtra के कैबिनेट मंत्री है। ईडी जिस तरह से उन्हें उनके घर से ले गई है, वह maharashtra सरकार के लिए एक चुनौती है। हमारे राज्य में आकर एक मंत्री को केंद्रीय एजेंसियां ले जाती है। 2024 के बाद आपकी भी जांच होगी, इसे ध्यान में रखो। गौरतलब है कि maharashtra के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने नवाब मलिक पर कई गंभीर आरोप लगाए थे। फडणवीस ने मलिक पर अंडरवर्ल्ड से संबंधों का आरोप लगाया था। राज्य सरकारी कर्मियों की आज से शुरू होने वाली हड़ताल पर राज्य सरकार ने सख्त रवैया अपनाया है। सरकार ने हड़ताल में शामिल होने वाले सरकारी और अर्ध सरकारी कर्मचारियों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की चेतावनी दी है। वहीं हड़ताल पर जाने की घोषणा करने वाले कर्मचारियों के यूनियन नेताओं ने कहा है कि वे परिपत्रक से डरने वाले नहीं हैं। बेहतर होता कि सरकार हमारी मांगों को मानती और बातचीत का रास्ता अपनाती, लेकिन ये रवैया ठीक नहीं है। बता दें कि बृहन मुंबई राज्य सरकारी कर्मचारी संगठन और राज्य सरकारी समूह डी कर्मचारी मध्यवर्ती महासंघ ने अपने विविध मांगों को लेकर 23 और 24 फरवरी को दो दिवसीय सांकेतिक हड़ताल पर जाने की घोषणा की है। कर्मचारियों को पुरानी पेंशन लागू करने, नई पेंशन योजना की खामियां दूर करने, कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति की आयु 60 वर्ष करने, नई भर्ती करने, कर्मचारियों का बकाया भत्ता देने जैसी अन्य प्रमुख मांगे हैं। इन मांगों को लेकर यूनियन नेताओं और सरकार के बीच कई बार बैठक भी हुई, लेकिन किसी प्रकार का निर्णय नहीं हो सका। अब कर्मियों ने कड़ा रुख अपनाते हुए सांकेतिक हड़ताल पर जाने का निर्णय लिया है। राज्य के सामान्य प्रशासन विभाग ने एक परिपत्र जारी किया है, जिसके तहत प्रत्येक विभाग और कार्यालय के बोर्ड पर हड़ताल में शामिल होने वाले कर्मचारियों के खिलाफ कार्रवाई संबंधी निर्देश लगाने का आदेश है। नोटिस के अनुसार इस दौरान विभाग प्रमुख और कार्यालय प्रमुख सरकारी कर्मचारियों की किसी भी प्रकार की छुट्टी मंजूर नहीं कर सकेंगे। अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की पूर्व मैनेजर दिशा सालियान की बलात्कार करके हत्या किए जाने के दावे पर दिशा सालियान के माता-पिता ने चुप्पी तोड़ी है। दिशा की मां वासंती सालियान ने कहा कि मेरी अपील है कि हमें तकलीफ न दिया जाए, हमें बख्श दीजिए। यदि हमें इसी तरह से बदनाम किया गया तो हम लोग भी नहीं जिएंगे। इसके जिम्मेदार राजनीति करने वाले लोग ही होंगे। हमने अपनी इकलौती बेटी को खोया है। राजनीति के कारण मेरी मृतक बेटी की आत्मा को शांति नहीं मिल पाई है। हमारे लिए हर दिन मौत के समान है। वासंती ने कहा कि हम अपने भलाई के लिए नेताओं को चुनाव में वोट देते हैं। यही लोग हमारी बेटी को बदनाम कर रहे हैं। नेताओं को हमें बदनाम करने का क्या अधिकार है? पुलिस जांच में हमने बयान दे दिया था, पुलिस जांच भी हो गई थी। इसके बावजूद उस मामले को पता नहीं क्यों फिर से उछाला जा रहा है। दूसरी ओर महापौर पेडनेकर ने कहा है कि दिशा की आत्महत्या को लेकर जारी गंदी राजनीति से उनके माता-पिता बहुत दुखी हैं। लगातार हो रही बदनामी से परेशान दिशा के माता-पिता के मन में आत्महत्या का ख्याल आने लगा है।
पेडनेकर ने कहा कि दिशा के माता-पिता की अनुमति के बाद ही मैंने उनसे मुलाकात की है। इसी बीच प्रदेश भाजपा अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने कहा कि इस मामले से जुड़े सभी सबूत 7 मार्च के बाद सामने आ जाएंगे। कौन-कौन लोग जेल जाएंगे ये स्पष्ट हो जाएगा। दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। ये एक राजनीतिक लड़ाई नहीं बल्कि न्याय दिलाने की राजनीति है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के पूर्व क्षेत्रीय निदेशक समीर वानखेड़े को अंतरिम राहत देते हुए पुलिस को उन्हें 28 फरवरी तक गिरफ्तार न करने को कहा गया है। अदालत में वानखेड़े के वकील आबाद पोंडा ने आश्वासन दिया है कि वे दर्ज एफआईआर की जांच में ठाणे पुलिस से सहयोग करेंगे और मामले में भेजी गई नोटिस के मुताबिक सवालों के जवाब देने पुलिस स्टेशन में हाजिर होंगे। नाबालिग होने के बावजूद खुद को बालिग बताकर बार का लाइसेंस हासिल करने के मामले में उत्पाद शुल्क विभाग की शिकायत के आधार पर ठाणे के कोपरी पुलिस स्टेशन में वानखेड़े के खिलाफ धोखाधड़ी के आरोप में एफआईआर दर्ज की गई है। वानखेड़े ने इस एफआईआर को खारिज करने की मांग करते हुए हाईकोर्ट में याचिका दाखिल। सुनवाई के दौरान सरकारी वकील अरुणा पई ने कहा कि सरकार ऐसा कोई आश्वासन नहीं देना चाहती कि मामले में वानखेड़े को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। पूछताछ के बाद पुलिस आगे की कार्रवाई पर फैसला करेगी। इस पर अदालत ने सवाल किया कि सरकार का केंद्रीय जांच एजेंसी के वरिष्ठ अधिकारी होने के बावजूद ऐसा रवैया क्यों है। दोनों पक्षों की दलील सुनने के बाद न्यायमूर्ति एस एस शिंदे और न्यायमूर्ति एन आर बोरकर की खंडपीठ ने वानखेड़े को 28 फरवरी तक अंतरिम राहत दे दी। वानखेड़े ने अपनी याचिका में कहा है कि एनसीबी में रहते उसने मंत्री नवाब मलिक के दामाद को ड्रग्स मामले में गिरफ्तार किया था, इसलिए उसके साथ बदले की भावना से कार्रवाई की जा रही है।
बिजली कर्मियों की हड़ताल के कारण चंडीगढ़ में सोमवार रात से बिजली संकट जारी है। हालात इतने खराब है कि प्रशासन ने सेना बुलाई है। वहीं छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा जिले में माओवादियों ने जमकर उत्पात मचाया है। माओवादियों ने एक मालगाड़ी के इंजन में आग लगा दी है। तो राम सेतु को ऐतिहासिक स्मारक घोषित करने की मांग फिर सुप्रीम कोर्ट में उठी है। एक दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने केंद्र सरकार से उनकी राय मांगी है। इस बीच तमिलनाडु के निकाय परिणामों में मिली जीत के बाद भाजपा ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी को उनके हालिया भाषण की याद दिलाई, जिसमें उन्होंने कहा था कि भाजपा कभी भी तमिलनाडु पर शासन नहीं कर सकती है। उधर अगले पांच दिनों में नई दिल्ली समेत उत्तर और पूर्वी भारत के कई इलाकों में मौसम बदलेगा। मौसम विभाग की माने तो पश्चिमी विक्षोभ के असर के चलते उत्तर पश्चिम भारत, पूर्वी और पूर्वोत्तर भारत में बारिश होगी। देश भर की इन पांच बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
चंडीगढ़ में सोमवार रात से बिजली संकट जारी है। रिपोर्ट्स की माने तो आज गुरुवार तक बिजली मिलने की उम्मीद नहीं है। स्थिति यह है कि इन्वर्टर और मोबाइल भी अब डिस्चार्ज हो चुके हैं, जिससे लोग परेशान हैं। हालात इतने खराब है कि अस्पतालों ने ऑपरेशन टाल दिए हैं। निजीकरण के विरोध में हड़ताल कर रहे कर्मचारी फॉल्ट सुधारने को तैयार नहीं है। ऐसे में हालत से निपटने के लिए प्रशासन ने सेना बुलाई है। वहीं पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने इस समस्या का संज्ञान लिया और आज बिजली विभाग के चीफ इंजीनियर को पेश होने के लिए कहा है।
दरअसल बिजली कर्मचारी बिजली विभाग के निजीकरण का विरोध कर रहे हैं। उन्हें डर है कि निजीकरण से उनकी सेवा शर्तों में बदलाव आएगा और बिजली दरों में बढ़ोतरी होगी। प्रशासन ने military engineering service, western command, Chandi Mandir से मदद मांगी है। वहीं पंजाब, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश से भी सहयोग मांगा जा रहा है। इससे पहले हाईकोर्ट में प्रशासन ने कहा था कि पंजाब ने डेपुटेशन पर कर्मी भेजने में असमर्थता जताई थी। वहीं सोशल मीडिया पर लोग खूब मजे ले रहे हैं। चंडीगढ़ प्रशासन को लेकर मीम्स की बाढ़ आ रही है। लोग कटाक्ष कर रहे हैं कि उन्होंने लंबे समय के बाद फैमिली के साथ कैंडल लाइट डिनर किया है। इसके लिए चंडीगढ़ प्रशासन का शुक्रिया। लोग मीम्स के जरिए ये भी बता रहे हैं कि बिजली ठप होने से पूरे शहर में उथल-पुथल मची है और प्रशासन आराम से बैठा है। वहीं राजस्थान की तस्वीर के सहारे बताया जा रहा है कि चंडीगढ़ की औरतें सुखना लेक से पानी भरकर ला रही है। छत्तीसगढ़ के दांतेवाड़ा जिले में माओवादियों ने जमकर उत्पात मचाया है। किरंदुल विशाखापट्टनम रेल मार्ग पर माओवादियों ने एक मालगाड़ी के इंजन में आग लगा दी। मालगाड़ी बैलाडिला से लौह अयस्क लेकर विशाखापट्टनम जा रही थी। बचेली और भांसी के बीच माओवादियों ने वारदात को अंजाम दिया। माओवादी भांसी के जंगल में घात लगाकर बैठे थे। ये इलाका बेहद संवेदनशील है, इसलिए यहाँ से जो भी रेल गुजरती है उसकी रफ्तार काफी धीमी होती है, ताकि नक्सली किसी घटना को अंजाम भी दे तो ज्यादा नुकसान न झेलना पड़े। मंगलवार की रात भी मालगाड़ी की रफ्तार काफी धीमी थी। जैसे ही मालगाड़ी के आने की खबर हथियारबंद माओवादियों को मिली तो वे जंगल से निकलकर ट्रैक पर आ गए। उन्होंने बंदूक दिखाकर मालगाड़ी को रोक दिया। इसके बाद पायलट और एक अन्य कर्मचारी को नीचे उतारा। उनसे वॉकी टॉकी समेत मोबाइल जब्त कर लिया गया। फिर मालगाड़ी के इंजन में आग लगाकर माओवादी जंगल की तरफ चले गए। इधर वारदात की जानकारी मिलते ही दंतेवाड़ा से डीआरजी के जवानों को मौके के लिए रवाना किया गया। नक्सलियों की इस हरकत की वजह से किरंदुल विशाखापट्टनम मार्ग बाधित रहा। जल चुके इंजन को हटाने का काम युद्ध स्तर पर किया गया। इससे पहले नक्सलियों ने साल 2021 में भांसी कमालूर के पास ही रेलवे पुल के ऊपर एक पैसेंजर ट्रेन को डिरेल किया था। हालांकि उस समय लोको पायलट ने अपनी सूझबूझ दिखाई थी, जिससे बड़ा हादसा टल गया था।
राम सेतु का ऐतिहासिक स्मारक घोषित करने की मांग फिर सुप्रीम कोर्ट में उठी है। इसको लेकर एक याचिका दायर की गई है। याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने केंद्र सरकार से उसकी राय मांगी है। सुप्रीम कोर्ट ने भाजपा सांसद सुब्रमण्यम स्वामी द्वारा दायर याचिका पर केंद्र से जवाब मांगते हुए अगली सुनवाई की तारीख 9 मार्च तय की है। स्वामी ने इससे पहले 2020 में राम सेतु को ऐतिहासिक स्मारक के रूप में मान्यता देने की याचिका पर जल्द सुनवाई की मांग की थी। उस समय कोर्ट ने बाद में विचार करने की बात कही थी। सुप्रीम कोर्ट ने उस समय भी केंद्र सरकार को इस मामले पर एक हलफनामा दाखिल करने के लिए कहा था। आपको बता दें कि सुब्रमण्यम स्वामी ने 2018 में यह याचिका सुप्रीम कोर्ट में दी थी। उन्होंने राम सेतु को राष्ट्रीय धरोहर घोषित करने की मांग की थी। हिंदू धर्म ग्रंथ रामायण में कहा गया है कि वानर सेना ने राम को लंका पार कराने और सीता को बचाने में मदद करने के लिए समुद्र पर एक पुल बनाया था। चूना पत्थर के शोलों की 48 किलोमीटर की श्रृंखला की रामायण के साथ जोड़ दिया गया है। यह इस दावे पर टिका है कि यह मानव निर्मित है।
2007 में एएसआई ने कहा था कि उसे इसका कोई सबूत नहीं मिला है। बाद में इसने सर्वोच्च न्यायालय में यह हलफनामा वापस ले लिया। रामायण का समय पुरातत्वविदों और वैज्ञानिकों के बीच एक बहस का विषय है। राम सेतु और उसके आसपास के क्षेत्र की प्रकृति और गठन को समझने के लिए पानी के नीचे पुरातात्विक अध्ययन करने का प्रस्ताव है। भारतीय जनता पार्टी ने बुधवार को कांग्रेस नेता राहुल गांधी को उनके हालिया भाषण की याद दिलाई, जिसमें उन्होंने कहा था कि भाजपा कभी भी तमिलनाडु पर शासन नहीं कर सकती है। भगवा पार्टी ने उम्मीद जताई कि निकाय के परिणाम उनकी धारणाओं को दूर कर देंगे। आपको बता दें कि भाजपा ने 230 नगर निगम पंचायत वार्ड, छप्पन नगरपालिका वार्ड और 22 निगम वार्ड जीते हैं। इनमें ग्रेटर चेन्नई निगम के एक वार्ड भी शामिल है। इसके साथ ही भाजपा डीएमके और अन्नाद्रमुक के बाद तीसरी सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी है। बीजेपी IT cell के प्रमुख अमित मालवीय ने ट्वीट कर कहा कि अभी कुछ दिन पहले राहुल गांधी ने संसद में भविष्यवाणी की थी कि बीजेपी कभी तमिलनाडु पर शासन नहीं करेंगी। मुझे उम्मीद है कि यूएलबी चुनाव ने उन्हें इस तरह की धारणाओं से वंचित कर दिया है। बीजेपी अब कांग्रेस से आगे डीएमके और एआईएडीएमके के बाद तीसरे सबसे बड़ी पार्टी है। भाजपा उन क्षेत्रों में जीती है जहां वह कभी नहीं जीती थी। राहुल गांधी ने अपने संसद भाषण में विशेष रूप से तमिलनाडु का उल्लेख किया था। उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी को राजा कहते हुए तीखा हमला किया था। उन्होंने कहा था कि एक राजा के रूप में पीएम मोदी तमिलनाडु जैसे राज्यों का विश्वास कभी नहीं जीत पाएंगे। राहुल ने कहा था कि यह एक साझेदारी है, यह एक राज्य नहीं है। आप अपने पूरे जीवन में कभी भी तमिलनाडु के लोगों पर शासन नहीं करेंगे। अगले पाँच दिनों में नई दिल्ली समेत उत्तर और पूर्वी भारत के कई इलाकों का मौसम बदलेगा। मौसम विभाग की माने तो पश्चिमी विक्षोभ के असर के चलते उत्तर पश्चिम भारत, पूर्वी और पूर्वोत्तर भारत में बारिश होगी। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने अपने पूर्वानुमान में कहा कि दिल्ली में आज बुधवार को हल्के बादल छाए रहेंगे। 25 और 26 फरवरी को हल्की बारिश हो सकती है। आईएमडी के अनुसार अगले दो दिनों के दरमियान पर्वतीय राज्यों में हल्की बारिश और बर्फबारी हो सकती है। इस दौरान कुछ जगह गरज और बिजली गिरने का भी अनुमान है। वहीं दिल्ली एनसीआर समेत उत्तरी पंजाब व हरियाणा में हल्की बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग के अनुसार 25 फरवरी की शाम मौसम बदल सकता है और बूंदाबांदी हो सकती है और बादल छाएंगे। वहीं 26 फरवरी को येलो अलर्ट जारी किया गया है, बारिश की संभावना है। इसके बाद मौसम साफ हो जाएगा और 28 फरवरी को तापमान एक बार फिर 28 डिग्री पर पहुंच सकता है। नोएडा में 23 और 24 फरवरी को बारिश के आसार है। मौसम विभाग के बुलेटिन में बताया गया है कि गुड़गांव में शुक्रवार को मौसम खुलेगा, लेकिन शनिवार को बारिश के आसार है। तब तक तेज हवा चलती रहेंगी। शनिवार के बाद मौसम में तेजी से बढ़ोतरी होगी और उसके बाद अधिकतम तापमान 30 डिग्री तक पहुंच सकता है।
ताइवान में यूक्रेन जैसी स्थिति बताए जाने पर चीन भड़क उठा। चीन ने कहा है कि ताइवान चीन का अविभाज्य हिस्सा है। वहीं अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने यूक्रेन तनाव पर अपनी चुप्पी तोड़ी है। पुतिन की तारीफ करते हुए ट्रंप ने कहा कि ये जीनियस कदम है, तो इजरायल ने सीरिया पर मिसाइल अटैक किया है।
सीरिया के सरकारी मीडिया की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक इजरायल ने देश के दक्षिणी हिस्से में स्थित सैन्य ठिकाने पर हमला किया है। उधर पाक पीएम इमरान खान ने कहा है कि भारत के साथ हमारा एकमात्र मसला कश्मीर है, इसे टेबल पर बैठकर हल करना चाहिए। हालांकि इमरान ने यह भी कहा कि वो जानते हैं कि भारत अन्य देशों से बेहतर है। इसी बीच इमरान खान आज रूस का दौरा करने जा रहे हैं। तेईस वर्ष के बाद किसी पाकिस्तानी प्रधानमंत्री का ये पहला रूस दौरा है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
ताइवान में यूक्रेन जैसी स्थिति बताए जाने पर चीन भड़क गया है। चीन ने कहा है कि ताइवान चीन का अविभाज्य हिस्सा है। चीनी विदेश मंत्रालय ने कहा है कि यह एक निर्विवाद ऐतिहासिक और कानूनी तथ्य है कि ताइवान चीन का हिस्सा है। चीन ने कहा है कि पूरी दुनिया वन चाइना पॉलिसी को मानती है। चीन के लोगों के पास राष्ट्रीय संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता की रक्षा करने का दृढ़ संकल्प और क्षमता है। चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता वांग वेनबिन की यह टिप्पणी एक सवाल के बाद आई है, जिसमें रूस के यूक्रेन के अलग राज्य नहीं होने के दावे की तुलना ताइवान पर बीजिंग के दावों से की गई है। हालांकि यूक्रेन की स्थिति पर चीन के रुख के बारे में पूछे जाने पर वेनबिन ने कहा कि अंतर को बातचीत और बातचीत के माध्यम से सुलझाया जाना चाहिए। यूक्रेन मसले पर चीन ने कहा है कि किसी भी देश की वैध सुरक्षा चिंताओं का सम्मान किया जाना चाहिए और संयुक्त राष्ट्र चार्टर के उद्देश्यों और सिद्धांतों को संयुक्त रूप से बरकरार रखा जाना चाहिए। चीन ने सभी पक्षों से संयम बरतने की अपील की है। बता दें कि चीन दशकों के अलग शासन के बाद भी ताइवान को एक अलग प्रांत के रूप में मानता है। चीन ने द्वीप के खिलाफ बार बार धमकियां जारी की है और सैन्य रूप से द्वीप पर कब्जा करने की कसम खाई है। रूस द्वारा पूर्वी यूक्रेन को अलग देश को मान्यता दिए जाने के बाद अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने कहा है कि हमारी तरफ से यूक्रेन की मदद के लिए किए जा रहे सभी प्रयास रक्षात्मक कदम है। हमारा रूस से युद्ध का कोई इरादा नहीं है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन यूक्रेन के विद्रोही इलाकों लुहांस्क और डोनेस्क को मान्यता देने के बाद अब वहां सेना भेजने का आदेश दे चुके हैं। उनके इस फैसले की चारों ओर आलोचना हो रही है। न सिर्फ अमेरिका बल्कि कई पश्चिमी देश रूस पर प्रतिबंध भी लगा चुके हैं। रूस यूक्रेन युद्ध के खतरे ने पूरी दुनिया को चिंता में डाल दिया है, लेकिन अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप इस कड़े फैसले पर पुतिन के साथ है। एक कार्यक्रम में बोलते हुए ट्रंप ने इस वैश्विक तनाव में अपनी चुप्पी तोड़ी है। ट्रंप ने कहा है कि यह जीनियस कदम है, हम भी इसका इस्तेमाल अपनी दक्षिणी सीमा पर कर सकते हैं। मैंने इसमें बड़ी शांति सेना पहले कभी नहीं देखी, इतनी बड़ी संख्या में आर्मी टैंक कभी नहीं देखे। बता दें कि अमेरिका और रूस एक दूसरे के बेहद पुराने विरोधी है, लेकिन ट्रंप पुतिन के पुराने फैन हैं। हाल के वर्षों में ट्रंप ने कई बार पुतिन की रणनीतिक सूझबूझ की तारीफ की है। इसमें रूसी साम्राज्य को दोबारा खड़ा करने के इरादे शामिल है। उन्होंने पत्रकारों और आलोचकों पर पुतिन की दमनकारी कार्रवाइयों का भी बचाव किया है। यूक्रेन को लेकर पुतिन की हालिया कार्रवाई को यूक्रेन की संप्रभुता का उल्लंघन माना जा रहा है। संयुक्त राष्ट्र ने भी पुतिन के इस फैसले की निंदा की है। अमेरिका ने भी रूसी बैंकों और कुलीन वर्गों के खिलाफ कड़े वित्तीय प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है।
यूक्रेन और रूस में युद्ध की आशंका के बीच दुनिया में एक नया तनाव छिड़ गया है। इजराइल ने सीरिया पर मिसाइल अटैक कर दिया है। सीरिया के सरकारी मीडिया की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक इजराइल ने देश के दक्षिणी हिस्से में स्थित सैन्य ठिकानों पर हमला किया। एक सैन्य अधिकारी के हवाले से मीडिया रिपोर्ट में बताया गया कि इजराइल के कब्जे वाले गोलान हाइट्स से यह हमला किया गया। हालांकि इस हमले में किसी की मौत नहीं हुई है, लेकिन सैन्य ठिकाने को जरूर इससे नुकसान पहुंचा है। ऐसा ही एक हमला सीरिया में बीते सप्ताह भी हुआ था। तब इजराइल ने सीरिया की कैपिटल दमिश्क के दक्षिणी इलाके में हमला कर दिया था। इस हमले में भी किसी की मौत नहीं हुई थी। इस हमले के आरोप पर अब तक इजराइल का कोई रिएक्शन नहीं आया है। इजराइल ने बीते कुछ सालों में सीरिया में बड़े पैमाने पर हमले किए हैं। गृह युद्ध से जूझ रहे सीरिया को इजरायली हमलों ने बड़ा नुकसान पहुंचाया है। हालांकि इजराइल बात से इनकार करता रहा है कि उसने सीरिया सरकार के ठिकानों पर किसी तरह का अटैक किया है। इजराइल का कहना है कि उसकी ओर से ईरान समर्थित आतंकी संगठनों पर हमले किए गए हैं। इन आतंकी संगठनों में लेबनान में सक्रिय हिजबुल्लाह शामिल है। यह संगठन सीरिया के राष्ट्रपति बशर अल असद का समर्थन कर रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ टीवी पर खुली बहस के प्रस्ताव पर कांग्रेस के तीन नेताओं ने पाक पीएम इमरान खान को करारा जवाब दिया है। वरिष्ठ कांग्रेस के नेता शशि थरूर, मनीष तिवारी व अभिषेक सिंघवी ने तीखी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि भाजपा व केंद्र सरकार के साथ वैचारिक मतभेद के बावजूद उन्हें पाक पीएम का यह प्रस्ताव कबूल करने लायक नहीं लगता। इमरान खान ने दो दिनी रूस यात्रा पर रवाना होने से पूर्व यह प्रस्ताव दिया। रूस के सरकारी टेलीविजन के साथ चर्चा में पाक पीएम ने कहा कि वह मतभेद खत्म करने के लिए पीएम मोदी के साथ टीवी पर बहस चाहते हैं। रूसी टेलीविजन नेटवर्क से चर्चा में पाक पीएम इमरान खान ने कहा था कि भारत के साथ हमारा एकमात्र मसला कश्मीर है। हमने उनसे कहा है कि आइए टेबल पर बैठकर इससे हल करते हैं। इमरान ने यह भी कहा कि वह जानते हैं कि भारत अन्य देशों से बेहतर है। पाकिस्तान की ओर से क्रिकेट खेलने के चलते भारत के लोगों के साथ उनके रिश्तों को भी उन्होंने याद किया। कांग्रेस नेता थरूर ने इमरान के प्रस्ताव का अपनी चुटीले अंदाज में जवाब दिया। उन्होंने कहा कि बार बार जंग के बजाय बहस का विचार अच्छा है, लेकिन टेलीविजनों पर बहस से कोई मसला हल नहीं हुआ। कांग्रेस नेता मनीष तिवारी ने ट्वीट कर इमरान खान से सवाल किया कि क्या इमरान गंभीरतापूर्वक तैयार है? टीवी पर बहस से पाक प्रायोजित आतंकवाद कैसे खत्म होगा? वहीं वरिष्ठ कांग्रेस नेता अभिषेक सिंघवी ने ट्वीट करते कहा कि भाजपा व केंद्र के साथ राजनीतिक मतभेद के बावजूद वह इमरान खान के इस प्रस्ताव की निंदा करते हैं। युद्ध के माहौल के बीच पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान आज रूस का दौरा करने जा रहे हैं। खान का यह दौरा 23 से 24 फरवरी को होने वाला है। आधिकारिक रूसी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक 23 वर्ष बाद किसी पाकिस्तानी प्रधानमंत्री का पहला रूस दौरा है। रूसी राष्ट्रपति के प्रवक्ता दिमित्री पेस्कोव ने भी इस यात्रा की आधिकारिक पुष्टि की है। दरअसल इसके पीछे की वजह कुछ महत्वपूर्ण समझौते हैं जो कि पाकिस्तान को बड़े फायदे पहुंचा सकते हैं। पाकिस्तान और रूस की यात्रा के दौरान बड़े सौदे करने की उम्मीद है, जिसमें दो बिलियन अमेरिकी डॉलर की गैस पाइपलाइन के निर्माण के लिए रूसी निवेश पर एक समझौता शामिल है। पाकिस्तानी मीडिया ने पिछले सप्ताह इसकी जानकारी भी दी थी। खान की यात्रा के दौरान पाकिस्तानी नेतृत्व रूस के साथ एक वाणिज्यिक समझौते पर भी हस्ताक्षर करना चाहता है। कजाकिस्तान से गैस पाइपलाइन परियोजना पर भी समझौता करने की उम्मीद है। बता दें कि एक रूसी प्रतिनिधिमंडल हाल ही में पाकिस्तान गैस स्ट्रीम परियोजना के संबंध में टोल फ्री कार्यवाही और कर छूट पर बातचीत करने के लिए पाकिस्तान गया था। रूस के साथ पाकिस्तान के संबंध हाल के वर्षों में कड़वे शीत युद्ध की शत्रुता से आगे निकल गए हैं। अमेरिका से संबंध खराब होने के कारण पाकिस्तान रूस और चीन से दोस्ती बढ़ा रहा है। पिछले साल अप्रैल में रूसी विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव ने लगभग नौ साल के अंतराल के बाद इस्लामाबाद का दौरा किया था।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।